हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम कृष्ण रुकमाउत है मैं एक इंटेरेट डिजाइनर हूँ मैं आज आपके सामने की फाइल को 3ds Max में कैसे ओपन करें जिससे कि कोई भी आपको 3D का प्लान बनाना है कोई भी 3D का एलिवेशन बनाना है तो इसके लिए पहले आपको आपको आपक आप जाओंगे यहां पर दिखाऊओगा इंपर इंस्पोर्ट में जाने के बाद इंपोर्ट के बाद में जाओं हमारी जो आपकी फाइल इस फाइल प्लाई again छो एसे और लिए किसी वी सेटिंग की पर क्लिक नहीं करना और यहां पर सीधा ही Okay करना है, Okay करने के बाद में आपके पास यह AutoCade की File 3ds Max में आ जाएगी इसको यहां से Select करना है, Select करने के बाद में जहां पर भी है इसको बिल्कुल minimize करके, यह arrow का निशान यहां रहा है, इसको यहां से Mid से उता करके, ग्रिड का जो सेंटर मार्क है वहां तक लेके जाना है इसको अब आप पूछ रहे होगा कि मैंने इसको यहां पर क्यों लाया क्योंकि जैसे मैं इसको जैड प्रेस करूगा तो यह मेरे बिल्कुल सामने आ जाएगा और अगर यहां होता और फिर मैं जैड करता तो यह आता ल करो जिससे आपका वर्क आसानी से होगा यह ओटोकेट की फाइल हमारे पास यहां ओपन हो चुकी है इसके बाद में हम यहां पर यह है सेप्स के अंदर है इस प्लाइंस में लाइन और रेक्टेंगल इन दो ही कमांड की मदद से हम इसका 3D प्लान बनाएंगे तो 3D प्लान करेंगे और एजन सेगमेंट पर और इसको एटा देंगे मिद्वॉंट किलिक करेंगे इसके बाद में यहां से किस्ट क्लिक करेंगे रहा यहां पर यहее बाद मोडिफाइग बजाने के बाद में एक्सटीूड एक्स्टीूड टैनिंगे इसको जो भी हम añad चले जाएगी यह जैसे हाइट की तो हमने यह देखो वोल क्रियेट कर ली है एक अब यह दूसरी वोल के लिए इसको कॉपी करेंगे इसको कॉपी करने के बाद में कि सेग्मेंट ऑन करके इसको उठाकर करके यहां रख लेंगे तो यह दूसरी वोल भी हमारी क्रियेट हो चुकी है एहीं हम एकए करके साफ ऑल्स कर लें आज आएगो किर लेंगे कर लेंём यह हो जाएगा तो देखिए दोस्तों हम ने आपको आज एक किपाल को 3ds Max में में कैसे होया हम लंक ही अपको चाठ मर वागा में को ज प्लुप 0 बताएंगे कि 3D डिजाइन कैसे बनाए जाती है 3ds Max के अंदर आप 3D AutoCAD की फाइल से 3D डिजाइन कैसे कर सकते हैं 3D का जो एलिवेशन है वह आप कैसे बना सकते हैं हम अपनी next class के अंदर आपको बताएंगे धन्यवाद